अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स आप देख रहे हो मुमीन गोट फार्म आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकुन को दबाना ना बुलिएगा फ्रेंड्स आ कि आप लोगों को डेली की अपडेट्स मिलती रहे आज हम आए हैं बेवंडी सीटी में आजम भाई के आप है स्लालेकुम आजम भाई थोड़ा जोर से बुलना भाई कैसा मील चल रही है वह सबसे कैसा आवाज ज्यादा उसकी आएगी आजम भाई इधर पर जैसे की बहुत अंदर है तो इधर पर आने का लोकेशन पहला बता दो विवंडी में खुनी गाउ बेवंडी खुनी गाउ पारोल रोड पारोल रोड रिवा गोट फार्म यूटूब पे डाल के आ से तो वह सबसे आ भी सकते हो आप लोग पागी माशा अला बहुत ही शांदार चीज है दोस्तों गुजरी में बच्चा है चेरा दिखो ज़र आ बख रहा है माशा अला आजम भाई इसकी डिटेर्स क्या आएगी ऑटीवन हाइट है एटीएट प्लस वेट है तोला हुआ वजन है अगर हमारे किसी भाई को वजन तोल के ची रहे हो तो मिल जाएगी वीडियो जैसा कि आजम भाई बता रहे हाइट और हाइट क्या इसकी 41 हाइट है जैसे कि हाइट नापी भी 41 है इंशालला 41 प्लस आएगी और वजन 88 टोला हुआ है और क्या दात पर है यह भाई अभी आटवा दात फ्रेश लगाया है बागी जानवर की जो ही सबसे हाइट है बहुत ही शांदार है और अभी बनने अलब अच्छा है क्योंकि अ बहुत शांदार बनेगा अभी 88 बोले तो दिकरा नहीं बच्चा हुए इसाब से वजन इत्ता लेने के बाद भी इंशालला 100 प्लस जाएगा तो भी इत्ता वजन दिखेगा नहीं बखरे के बदन पर बहुत लंबा बच्चा है तो आजम भाई इसका प्राइस अपना क्या कि इक रहता है लोगों को क्या प्राइस जैसे कि भूछ स्योंगर और प्राइस नहीं नहीं बताया तो वीडियो हम लोग नहीं देखेंगे तो आप पलाई पे रखोगे पलाई पलाई पे अपना क्या पलाई चार्ज है फचीस तो रुपय लिखा लगा है फचीस तो रुपय अंडूल का जैसा कि आजम बाई का सेट अप भी है एक और भी दे तू सेट अप का माशाए ला बहुत शांदार सेट अप है इंका तो वह सबसे पलाई पे भी रख लेगे बच्चा माशाला चीज बहुत अच्छी है दोस्तो आजम भाई आपका लाफिस